ओम सिरी गने सायनम दूस्तू एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हाड़ दिक स्वागत हैं दूस्तू आज इकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 18 नवंबर सौंबार की रासी फल के बारे में की हा दिन तुलाराशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान नेना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर् और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लो के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों जीवन साती से आज आपको शहुग प्राप्त हो सकता है परन्तु उसके लिए संबंध मदूर बनाए रखना बहतर रहेगा व्यवसाएक द्रश्टी से आज अच्छा लाब प्राप्त होनी की संभावना बन रही है इसलिए यदि आप कार्रे व्यवसाए से जुड़े हैं तो उसे आज बहतर दिसा देने का प्रत्न करें आप जिस भी किसी कार्रे को कर रहे हैं उस कार्रे से संबंधित आज आपको अच्छी काम्याबी प्राप्त हो प्रत्न की संभावना बन रही है साथे साथ आपको नोकरी बदलने में भी काफी लाब मिल सकता है और आपके केरियर के लिए यह परिवर्तन काफी अच्छा सिद्ध होगा दूसरी और विध्यार्तियों को भी उच्छ सिक्षा प्राप्त करने के अच्छे अवसर प्राप् पुलेंगे और आपको नेने विचार आएंगे जिन्हें अपना कर आप कार्य इस्थल पर भी अच्छा प्रदसन कर पाएंगे आप अचल संपत्ति प्राप्ति के लिए भी निवेश कर सकते हैं तो आपको लाब प्रद हो सकता है कामकाज से संबंदित किसी मित्र से भी के कारण मन काफी प्रफुलित रहेगा मित्रों से सैयोग मिल सकता है यदि आप घर परिवार के साथ किसी कार्रे को करने का प्रतन करते हैं तो वह भी आज सफल हो सकता है जिससे आपका मन बहुत दिप्रसन रहेगा दोस्तों साती सात यदि आप नोकरी करते हैं तो भी साइड वैवसाय करने का आज आप प्रैतन कर सकते हैं या किसी के साथ मिलकर कार्य वैवसाय को नई दिसा दे सकते हैं या आप किसी तरह का कोई निवेश करने का मन बना रहे हैं तो भी आप कर सकते हैं जिससे आपको काम या भी अच्छी प्राप्त हो सकती हैं दोस्तो बात कर लेते ह आपके लिए क्या negative हो सकता है दोस्तों कुछ लोगों का अपने परिवार से अलगाव हो सकता है इसके अतिरिक्त आप अपने करश्षित्र में व्यस्त होने के कारण तथा जीवन के अन्य पहलूँ उपर अधिक समय देने के कारण 아पने परिवार को अधिक समय नहीं दे पाएंगे जिसकी कमी आपके परीजनों को खलीगी साथी साथ यदि आप नौकरी करते हैं तो आपको अपने काम पर पूर्ण रूप से ध्यान देना होगा अन्य था आपके कारेले में आपको परिसानियों का सामना करना पड़ सकता है कारे सफलता के ल खर्च और बचत के बीच उतार चड़ाव की इस्तिती बनी रह सकती है इसे बहतर बनाने के लिए आपको उत्तम वित्य प्रबंद पहले से ही तैयार करना चाहिए ताकि प्रतिकूल समय में परिसानियों से बचा जा सके यदा कदा अनावशक बातों को लेकर घर में कहा सु आपको हो सकता है परंतु पिता के सैयोग और सुक को लेकर सस्पेंस हो सकता है साथी साथ कारे छेत्र में भी काम की अधिक्ता रहेगी और कारे सपलता के लिए आज आपको कड़ी मेहनत करने पड़ेगी बड़ोड के बावजूद कारों में अफेक्चित सपलता नहीं मिलन एम वानी पर सेयम रखे अन्यता बेवजा विवाद में फस सकते हैं थोड़ा साफधन रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो आज आप कहीं गूमने फिरने के लिए ओफर कर सकते हैं तब ही आपके प्रेम जीवन में विर जेह दोस्तो आज आप अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनंद लेंगे और अपने प्रेतम को स्पेसल फील करेंगे इससे आपके प्रेम जीवन में मधूरता और बढ़ेगी और एक दूसरे के प्रती आकरशन की भी व्रत दी होगी जेह दोस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आज इस्तितियां आपके काफिया नुकूल रहने वाली हैं परन्तु आप अपने प्रेमी प्रेमिका के उपर पूर्ण विस्वास रखते हुए एक दूसरे के साथ समय बिताने का आज प्रेतन करें साथ साथ यदि आप किसी को प्यार करते हैं और उसे पता ही नहीं तो ऐसे में एक दूसरे को समझना और एक दूसरे को समझाना आवशक है यदि आप पहले से ही किसी को प्यार करते हैं तो आप उनको प्रपोज कर सकते हैं आज का दिन आपके लिए बहुती लकी सावित होन दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज ग्रहों की इस्तिती आपके अनुकूल रहने से आर्थिक लाब और नौकरी में तरक्की के योग बन रहे हैं कारो बार आज अच्छा चलेगा और कारों में आज आज आपको अच्छी कर सकते हैं जो आपके लिए भविस्ते में आगे चलकर काफी लाबदाएक साबित होगा या दोस्तो धन के लेंदेन के लिए भी आज का समय आपके लिए बहुती अच्छा साबित होने वाला है दोस्तो कारे च्छित्र में आपके अनुकूल वाता वरन रहेगा हाला की कारे के योग आपके लिए बन रहे हैं जिससे आप कमन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला हैं दोस्तों आज आपको अपने स्वास्थ का भी विशेश लूप से ध्यान रखना होगा क्योंकि अत्यादिक सोचने और पेट से संबंदित समस्याएं अधिक परिशान आपको कर सकती हैं इसलिए आज आप नेगटिव विचारों से दूर रहें सोचने समझने में आप समय अपना व्यर्थ ना करें और साथ साथ अपने खान पान पर भी आज आप विशे सुलूप से ध्यान दें साथ साथ दोस्तो अपने सुवास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सुवस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशे शुपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इश्णान आदी से निर्वत्र होने के बाद भगवान शिव के दरिद्राय देहन शिव स्रोत का पाट अविश्य करें जा दोस्तो ऐसा करने से भगवान शिव बहुत जल्द प्रसन होंगे और आपके घर से दरिद्रता का नास होगा और साथ ही घर में धन सुक्संपत्ती का आवास होगा घर में धन लाब भी होगा और आपको अनेक प्रिकार के सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै भूलेना तवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद